हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम इंग्लिश का 26 चैप्टर जिसका नाम है Be a Chef, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में, ये हम करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल, बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। एंड इस वीडियो से पहले मैंने बाकी चैप्टर्स आपको दे दिया, अगर आप नहीं देखे तो देख लो। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दिया है और कमेंट सेक्शन में भी दिया है, उस पर क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, चलो भी स्टार्ट करते हैं, देखते हैं क्या है। यहाँ पे देखो क्या लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा हुआ है Be a Chef. बी मतलब बच्चों होना या तो बनना आप बोल सकते हो। शेफ मतलब बच्चों बावर्ची, ठीक है, जो खाना बनाते हैं। तो क्या बोला है कि बावर्ची बनो, ठीक है। तो देखते हैं कैसे हम बावर्ची बन सकते हैं, तो शेफ बन सकते हैं। देखते हैं क्या है यहाँ पे, देखो क्या है, delight your family with these tasty and nourishing dishes. Delight मतलब बच्चों आनंद देना, फैमिली मतलब परिवार, टेस्टी मतलब बच्चों स्वादिष्ट, नरिशिंग मतलब बच्चों पोषण या तो ताकत देने वाला, डिशेस मतलब खाना। यहाँ पे क्या बोला है कि आप अपने परिवार को आनंद दो इन, अ, पोषण या ताकत देने वाले खानों से, स्वादिष्ट पोषण वालों वाले खानों से अपने परिवार को आनंद दो, ठीक है। अ सी सलाद, सी सलाद मतलब क्या होता है बच्चों, जिसमें विटामिन सी रहे, ठीक है, वो हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छी रहती है। तो जिसमें विटामिन सी रहती है हम उसको अस्सी सलाद बोलते हैं, ठीक है। चलो आगे देखते हैं क्या है। What goes in the salad. What मतलब बच्चों क्या, गोज मतलब जाना, इन मतलब बच्चों अंदर, सलाद मतलब जो हम बनाते हैं खाने के लिए वो। क्या बोला है कि सलाद के अंदर क्या क्या जाता है वो चलो देखते हैं। देखो आपको क्या क्या चाहिए उसके लिए। पहले देखो क्या है, one medium sized carrot. Carrot मतलब बच्चों क्या होता है, गाजर, मतलब कि आपको एक मीडियम साइज का, मतलब ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, वैसा एक कैरेट चाहिए। मीडियम मतलब बच्चों ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा, ठीक है। एक आपको गाजर चाहिए। One medium size cucumber, cucumber मतलब बच्चों खीरा, मतलब कि एक मीडियम साइज का आपको खीरा चाहिए। कैबेज मतलब बच्चों पत्ता गोभी। कोरिएंडर, कोरिएंडर मतलब बच्चों आपको धनिया की पत्ती चाहिए। पीनट क्रश मतलब बच्चों जो मूंगफली नहीं रहती है उसका आपको क्रश मतलब बच्चों उसका पेस्ट चाहिए, ठीक है, उसको पीस कर जो बनता है वो आपको चाहिए, ठीक है। आगे देखो क्या, टू हीप्ड स्पूनफुल, तो ये जो आपको पीनट क्रश रहेगा, जो आप मूंगफली को पीस कर बनाओगे वो कितना लेना है आपको, हीप्ड मतलब बच्चों ढेर, स्पूनफुल मतलब बच्चों पूरा फुल चम्मच। तो आपको जो ये पीनट रहेगा मूंगफली उसको पीस कर दो चम्मच पूरे भर कर लेना है, ठीक है। आगे क्या है देखो, salt according to taste. Salt मतलब बच्चों नमक, अकॉर्डिंग मतलब बच्चों अनुसार, टेस्ट मतलब स्वाद। क्या बोला है कि आपको और क्या लेना है, नमक स्वाद के अनुसार लेना है। आगे क्या है देखो, pepper a large pinch. Pepper मतलब बच्चों काली मिर्च, लार्ज मतलब बच्चों बड़ी, पिंच मतलब चुटकी, ठीक है। क्या बोला है कि आपको काली मिर्च लेना है एक बड़ी चुटकी में। और क्या लेना है, sugar a quarter spoon. Sugar मतलब बच्चों शक्कर, या आप चीनी भी बोल सकते हो। क्वार्टर मतलब बच्चों चौथाई, स्पून मतलब चम्मच। क्या लेना है आपको, शक्कर लेना है एक चौथाई चम्मच, ठीक है। आगे देखो क्या है, और क्या लेना है, लेमन जूस। लेमन मतलब बच्चों नींबू, जूस मतलब रस। वन टीस्पून मतलब बच्चों एक चम्मच। मतलब क्या बोला है कि आपको नींबू का जूस लेना है कितना, एक चम्मच।
Ginger a small piece, ginger मतलब बच्चों अदरक, स्मॉल मतलब छोटा, पीस मतलब टुकड़ा। और क्या लेना है आपको, एक छोटा अदरक का टुकड़ा। ओके, तो ये देखो ये सब आपको चीजें लेनी है, किसके लिए, सलाद बनाने के लिए। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं क्या क्या है इसमें। यहाँ पे देखो क्या यहाँ पे अभी how to make the salad. How मतलब बच्चों कैसे, मेक मतलब बनाना, सलाद जो हम खाते हैं वो उसके बारे में क्या बोला है यहाँ पे कि सलाद को कैसे बनाते हैं वो बताया है, ठीक है। देखो यहाँ पे सलाद का सब दिया हुआ है कैसे बनाना है, हम पढ़ कर देखते हैं क्या है। देखो यहाँ पे clean and wash the vegetables well. Clean मतलब बच्चों धुलना, सॉरी क्लीन मतलब बच्चों साफ करना, वॉश मतलब धुलना, वेजिटेबल मतलब सब्जी, वेल मतलब अच्छे से। क्या बोला है कि जो सब्जी है उसको साफ करो और अच्छे से धुल लो। आगे देखो क्या है, pat them dry with a clean napkin और टॉवेल। पैट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो पोंछना, ड्राई मतलब सूखा, क्लीन मतलब साफ, नैपकिन मतलब बच्चों रुमाल, या तो टॉवेल यहाँ पे बोला। क्या बोला है कि जो वो आप जब धुल लोगे सब्जी को तो उसको क्या करो, किसी साफ रुमाल या टॉवेल से उसको पोंछ दो, ठीक है। आगे देखो क्या है, grate the carrot and the cucumber. Grate मतलब बच्चों घसना, कोई चीज़ को जैसे हम काटते हैं ना घसते भी, ये देखो आपको मैं दिखाता हूँ। देखो ये जो है इसके ऊपर अगर आप कोई चीज़ ऐसे करते हो तो उसको हम बोलते हैं ग्रेट करना, ठीक है, उसको घसने को बोलते हैं। ओके, आगे देखो क्या है, कुकुम्बर, सॉरी कैरेट मतलब बच्चों गाजर, कुकुम्बर मतलब खीरा। आपको क्या बोला है कि ये जो गाजर और खीरा है ये दोनों को क्या करना है, इसके ऊपर घसना है, ठीक है, इसके ऊपर ऐसे आपको घसना है। आगे चलो देखते हैं क्या है, you may peel the cucumber before grating it. Peel मतलब बच्चों छिलना, कुकुम्बर मतलब खीरा, बिफोर मतलब बच्चों पहले, ग्रेटिंग मतलब घसना। अभी आपको बताया हूँ वो क्या बोला है कि आप जो खीरा है उसको आप घसने से पहले छील सकते हो, उसका छिलका निकाल सकते हो, ठीक है, अगर आप चाहो तो। आगे क्या है देखो, before you use the cucumber cut off both its end. Before मतलब बच्चों पहले, यूज मतलब इस्तेमाल करना, कुकुम्बर मतलब बच्चों खीरा, कट मतलब बच्चों काटना, बोथ मतलब बच्चों दोनों, एंड मतलब बच्चों जो दोनों का आखिरी का हिस्सा है वो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला है कि आप कुकुम्बर जो है खीरा है उसको इस्तेमाल करने से पहले आपको क्या करना है, उसके दोनों जो आखिरी के साइड है दोनों को काट लेना है, ठीक है। Then cut off thin slices from both ends. Cut मतलब बच्चों काटना, थिन मतलब पतला, स्लाइस मतलब बच्चों टुकड़ा, बोथ मतलब बच्चों दोनों, एंड मतलब बच्चों आखिरी। मतलब क्या बोला है यहाँ पे, फिर आप क्या करो उसके बाद, उसके बाद आ, क्या करना है आपको, पतले पतले टुकड़े काट देना है दोनों, दोनों साइड के, ठीक है। आगे देखो क्या है, taste the slices to make sure that the cucumber is not bitter to taste. Taste मतलब बच्चों स्वाद करना, चखना, टेस्ट करना मतलब बच्चों कोई खाने को चखना या उसको हम टेस्ट बोलते हैं। स्लाइसेस मतलब बच्चों टुकड़े, श्योर मतलब बच्चों मतलब आ, बोल सकते हो पक्का करना, ठीक है। कुकुम्बर मतलब खीरा, बीटर मतलब बच्चों कड़वा, टेस्ट मतलब आ, आ, उसको चखना। क्या बोला है यहाँ पे देखो कि आप एक काम करो, जो आप जो खीरा है जिसको आप काट चुके हो, अब आप उसको खा कर देखो, चख कर देखो क्या वो कड़वा है, क्योंकि देखो कभी कभी खीरा कड़वा रह जाता है, वो आपको चेक करना है, ठीक है। आगे देखते हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे गाजर को देखो ऐसे ये घस के यहाँ पे रखा है, यहाँ पे देखो ये पत्ता को, ये कुकुम्बर को, खीरे को घस के रखा है, ठीक है। आगे चलो देखते हैं, यहाँ पे देखो आगे आपको क्या बोला है, grate the cabbage till you have two tablespoon of grated cabbage. Grate करना बच्चों मैंने आपको अभी बताया, ग्रेट करना मतलब इस पे घसने को हम ग्रेट करना बोलते हैं, ठीक है। कैबेज मतलब पत्ता गोभी, ठीक है, आपने देखा होगा ये पत्ता गोभी। और टेबल स्पून मतलब बच्चों जो नॉर्मल चम्मच रहता है आपके घर में वो वाला, ठीक है। कैबेज मतलब पत्ता गोभी। यहाँ पे क्या बोला है कि आप वो जो पत्ता गोभी है उसको तब तक घसते रहो जब तक आपको दो टेबल स्पून मतलब दो चम्मच पत्ता गोभी मिल ना जाए, ठीक है। अभी आगे देखो आपको आगे क्या बोला है, now mix the grated carrot, cabbage and cucumber. Mix मतलब बच्चों मिलाना, ग्रेटेड मतलब बच्चों जो घसे हुए, कैरेट मतलब गाजर, कैबेज मतलब पत्ता गोभी, कुकुम्बर मतलब खीरा। अब क्या आपको बोला है, ये जो जितने भी आपने घस के निकाले हैं, गाजर हो गया, ये जो खीरा हो गया और जो पत्ता गोभी हो गया, अब इस सबको आप क्या करो, मिला दो, मिक्स कर दो, ठीक है। आगे देखो क्या है, आगे आपको क्या बोला है, sprinkle a little salt and pepper on the mixture and add a quarter spoon of sugar. Sprinkle मतलब बच्चों छिड़कना, लिटिल मतलब थोड़ा, सॉल्ट मतलब बच्चों नमक, पेपर मतलब बच्चों काली मिर्च, और मिक्सचर मतलब बच्चों मिला, मिल, मिलावन, मिलाना, ऐड मतलब बच्चों उसमें कुछ डालना, क्वार्टर मतलब बच्चों चौथाई, ठीक है, और स्पून मतलब चम्मच, शुगर मतलब बच्चों चीनी या तो शक्कर। यहाँ पे क्या बोला है, अभी आप क्या करो, अब देखो जब आप ये तीनों को मिला लो एक साथ तो आपको क्या करना है, आपको उसमें थोड़ा सा नमक और काली मिर्च मिला देना है, और आपको फिर क्या करना है, उसमें एक चौथाई चम्मच आपको शक्कर भी डाल देना है, ठीक है। आगे चलो देखते हैं क्या है, grate the ginger using a small grater. Grate मतलब बच्चों घसना, जिंजर मतलब अदरक, स्मॉल मतलब छोटा, ग्रेटर मतलब बच्चों जो ये इसको हम ग्रेटर बोलते हैं, जिसे हम घसते हैं ना, देखो इसको हम ग्रेटर बोलते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या बोला है बच्चों, देखो कि आप क्या करो, अदरक लो और उसको घस दो, कहाँ से, छोटे वाली साइड से। देखो ये बड़ा वाला साइड है, यहाँ से आपको नहीं घसना है, देखो छोटा वाला साइड इधर है, यहाँ से आपको घस देना है, ठीक है, अदरक को। ओके, आगे देखते हैं अभी आगे क्या है, add the grated ginger to the mixture. Add मतलब बच्चों मिलाना, ग्रेटेड मतलब बच्चों जो घसा हुआ है, जिंजर मतलब अदरक, मिक्सचर मतलब बच्चों जो वो मिलाए हो आप सब उसको बोला है। अब क्या बोल रहे हैं आपको, जो आपका जो अदरक घस के हो जाएगा तो उसको आप ये जो सलाद आप घस के मिलाए हो, ये तीनों को जो मिला के रखे हो उसमें आप अदरक भी मिला दो। ओके, आगे देखते हैं आगे क्या है, add the juice of a half lemon.
ऐड मतलब बच्चों मिलाना, जूस मतलब बच्चों रस, हाफ मतलब आधा, लेमन मतलब नींबू। अब आपको क्या बोला है, जो आप सब मिला के अदरक, खीरा, पत्ता गोभी सब मिला के जो रखे हो सलाद, उसमें आधा नींबू काट के उसका जूस डाल दो उसके अंदर, ठीक है, उसका रस डाल दो। आगे देखते हैं क्या है, यहाँ पे देखो क्या बोला अभी आपको, add the crushed peanut. Crush, crush करना मतलब बच्चों किसी को ऐसे आ, पीसना, ओके। ऐड मतलब मिलाना, पीनट मतलब मूंगफली। अब क्या बोले आपको, वो सलाद में आप क्या करो, जो आप पीसे हो मूंगफली को उसको भी इसमें मिला दो, ठीक है, ये सलाद में मिला दो। Mix the salad well, mix मतलब बच्चों एकदम उसको अच्छे से मिलाना सब आपस में, आ, सल, वेल मतलब अच्छे से। क्या बोले, अब क्या करो आप, अब सलाद को अच्छे से मिला, मिला दो एकदम साथ में। If you like you may add pieces of small chilli to the salad. If मतलब बच्चों अगर, लाइक मतलब पसंद, पीसेस मतलब बच्चों टुकड़े, स्मॉल मतलब छोटे, चिल्ली मतलब बच्चों मिर्ची। अब क्या बोला है, अगर आपको पसंद है, अगर आपको अच्छा लग रहा है, अच्छा लगता है तो आप छोटे छोटे मिर्ची के, मिर्ची काट के इसमें मिला दो, मिर्ची के टुकड़े, ठीक है, अगर आपको तीखी सलाद पसंद है तो, ठीक है। आगे देखो क्या है, put the salad in the clean bowl. Put मतलब बच्चों रखना या तो डालना, आ, सलाद इसको हम बोलते हैं जो हम खाने में, आ, खाने से, खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो। क्लीन मतलब बच्चों साफ, बाउल मतलब प्याली। अब यहाँ पे क्या बोला है आपको, जो सलाद आप बना लोगे तो उसको निकाल के एक अच्छे से बाउल मतलब एक अच्छे से प्लेट में या तो प्याली में डाल दो उसको। वॉश द कोरिएंडर, वॉश मतलब बच्चों धुलना, कोरिएंडर मतलब बच्चों धनिया की पत्ती, ठीक है। क्या बोला है, धनिया की पत्ती को धुलो और क्या करो, cut it and garnish the salad with it. Cut मतलब बच्चों काटना, गार्निश मतलब बच्चों क्या होता है, खाने को सजाने को हम बोलते हैं। जब खाना आप सजाते हो कुछ डाल के तो उसको बोलते हैं। तो अब क्या बोला है कि धनिया की पत्ती धुल लो और उसको काट के खाने के ऊपर, ये जो सलाद के ऊपर है उसके ऊपर सजा दो, ओके। आगे क्या है देखो, let someone taste the salad. Someone मतलब बच्चों कोई, टेस्ट मतलब बच्चों चखना। तो आप क्या बोले हैं कि किसी को सलाद अपनी चखने दो। Ask if you need to add more salt और शुगर और lemon juice to the salad and adjust the taste. Ask मतलब बच्चों पूछना, नीड मतलब बच्चों ज़रूरत, ऐड मतलब मिलाना, सॉल्ट मतलब नमक, मोर मतलब बच्चों ज़्यादा, शुगर मतलब बच्चों शक्कर, लेमन जूस मतलब बच्चों नींबू का रस, टेस्ट मतलब बच्चों आप बोल सकते हो जायका या तो स्वाद। अब क्या बोला है कि जब देखो आप किसी से पूछो, पहले किसी को अपने ही सलाद जो है वो चखने के लिए दो और उनसे पूछो क्या उसमें और नमक डालने की ज़रूरत है या शक्कर डालने की ज़रूरत है या नींबू का जूस डालने की ज़रूरत है, तो इस, उस हिसाब से आप और डाल दो उसके अंदर, ठीक है। आगे देखो क्या है, discuss why the salad is called a sea salad, suggest other names for the salad. Discuss मतलब बच्चों चर्चा करना, वाई मतलब क्यों, सजेस्ट मतलब बच्चों सुझाव देना, नेम मतलब बच्चों नाम, सलाद मतलब बच्चों ये देखो जो हम अभी देखें वो तो सलाद, वो तो आपको मालूम है। यहाँ पे क्या बोला है कि आप चर्चा करो कि सी सलाद हम क्यों बोलते हैं इसे। देखो यहाँ पे हमने स्टार्टिंग में देखा था ना सी सलाद, तो वही यहाँ पे बोला है आप देखो और चर्चा करो, चर्चा करो कि इसको हम सी सलाद क्यों बोलते हैं। ओके, तो देखो बच्चों मैंने आपको बताया था क्योंकि इसमें विटामिन सी होती है, इसके लिए हम इसको सी सलाद बोलते हैं। और देखो अगर कोई और नाम सुझाव देना है तो हम बोल सकते हैं ऐसे ग्रीन, ऐसे बोल सकते हैं ग्रीन सलाद। देखो क्योंकि उसमें ग्रीन वेजिटेबल्स अगर सब रहेंगे तो हम ऐसा बोल सकते हैं। ओके, ऐसे अलग अलग नाम आप अपने हिसाब से भी सोच सकते हो। अभी आगे देखो हमें सेकंड में क्या बताया है, यहाँ पे देखो सेकंड में हमें बताया है for your sweet tooth. Your मतलब बच्चों तुम्हारे, स्वीट मतलब बच्चों मीठा होता है, टूथ मतलब बच्चों दांत। यहाँ पे क्या बोला है कि इसका मतलब क्या है देखो कि तुम्हारे प्यारे से दांत के लिए, ओके, आपके प्यारे से दांत के लिए क्या है देखो मटेरियल्स मतलब सामान। इसमें सामान क्या क्या लगेगा चलो देखते हैं। रोस्टेड पीनट्स, रोस्टेड मतलब बच्चों भुना हुआ, ठीक है, पीनट मतलब मूंगफली, क्या भुना हुआ, भुना हुआ मूंगफली कितना, टू स्मॉल बाउल्स, स्मॉल मतलब छोटा, बाउल मतलब प्याली, मतलब दो छोटी प्याली आपको भुने हुए मूंगफली चाहिए। आगे क्या देखो jaggery half a bowl, jaggery मतलब बच्चों गुड़, ठीक है, जो मीठा गुड़ रहता है ना वो यहाँ पे देखो हमें दिखाया है। तो यहाँ पे ये आपको चाहिए मूंगफली, फिर आपको गुड़ चाहिए कितना, हाफ अ बाउल मतलब आधी प्याली आपको गुड़ चाहिए। फिर देखो one to two teaspoon of ghee, teaspoon मतलब बच्चों जो नॉर्मल चम्मच रहता है घी, देखो क्या आपको बोला है एक से दो चम्मच आपको घी चाहिए। देखो यहाँ पे हमको बताया है ये बनाने के लिए। ओके, आगे देखते हैं क्या है स्टेप, इसमें स्टेप क्या है, तरीका क्या है इसका देखते हैं। Peel and crush the peanut, peel मतलब बच्चों छीलना, क्रश मतलब बच्चों उसको पीसना या तो ऐसे कूटना, कूटने को हम बोलते हैं क्रश करना, ठीक है। पीनट मतलब मूंगफली है, क्या बोला है ये जो मूंगफली है इसको छील दो, मतलब इसका छिलका जो है निकाल दो, जब उसके छिलके के अंदर है उसको निकाल दो और उसको क्या करो उसको आप कूट दो, ठीक है, एकदम ऐसे कूट कूट के मूंगफली का क्रश कर दो। आगे क्या है, क्रश और slice the jaggery lump. Crush मतलब बच्चों आ, आपको बताया कूटना, स्लाइस मतलब बच्चों काटना, जैगरी मतलब गुड़, लंप मतलब बच्चों टुकड़ा। देखो ये गुड़ का टुकड़ा है, इसको लंप बोलते हैं। तो क्या बोला है कि इस गुड़ के टुकड़े को क्या करो आप, या तो कूट दो, इसे पीस पीस दो, या तो क्या करो इसके काट दो, इसको स्लाइसेस बना दो, ठीक है। आगे क्या है देखो बच्चों, knead and mix the peanuts and the jaggery well. Knead मतलब बच्चों सानना या तो गूंदना बोलते हैं, आटा गूंदते हैं ना बच्चों उसको हम बोलते हैं, आटा गूंदने को हम नीड बोलते हैं। तो देखो नीड मतलब गूंदना, ठीक है। और क्या बोला है मिक्स मतलब बच्चों मिलाना, क्या बोला है knead and mix the peanuts and the jaggery well adding a little ghee. Mix मतलब बच्चों मिलाना, पीनट मतलब मूंगफली, जैगरी मतलब गुड़, वेल मतलब अच्छे से, लिटिल मतलब बच्चों थोड़ा, नेसेसरी मतलब बच्चों ज़रूरी। देखो क्या बोला है यहाँ पे कि आप क्या करो, अभी आपको क्या करना है कि जो आ, ये पीनट और जो गुड़ है उसको अच्छे से आप गूंद दो, ठीक है, उसको अच्छे से सान दो, गूंद दो और उसमें थोड़ा सा घी मिला दो अगर ज़रूरत हो तो, ठीक है। ये दोनों का जो पेस्ट रहेगा, जो हमें, जो हमें पेस्ट मिलेगा क्रश करके, तो उस दोनों को आपको क्या करना है, गूंदना है। गूंदने के बाद उसमें थोड़ी सी घी मिला देना है अगर चाहिए तो। आगे क्या है देखो, when you knead it well the mixture will look like a lump of a dough. Knead मतलब बच्चों गूंदना, मिक्सचर मतलब बच्चों मिलावट, लुक मतलब दिखना, लंप मतलब बच्चों आपको बताया हूं टुकड़ा, डव मतलब बच्चों देखो जो आटे का आपके मम्मी आटा सान के नहीं बनाते उसको डव बोलते हैं हम, ठीक है। आटा सान के रोटी बनाने से पहले एक वो गोल बनाते हैं उसको डव बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या बोला है कि जब आप उसको अच्छे से गूंद दोगे ये मूंगफली और गुड़ को एक साथ, तो वो किसके जैसे दिखने लगेगा, एक डव के टुकड़े की तरह, ठीक है, मतलब आटे के टुकड़े की तरह आप बोल सकते हो, वैसा दिखने लगेगा। आगे क्या है देखो, taking a small portion of the mixture at a time shape it into a ball. Taking मतलब बच्चों लेना, स्मॉल मतलब छोटा, पोर्शन मतलब बच्चों हिस्सा, मिक्सचर मतलब बच्चों मिलावट जो मिला हुआ है, टाइम मतलब समय, शेप मतलब बच्चों आकार देना, बॉल मतलब बच्चों गेंद। क्या बोला है अभी आपको, अभी आप क्या करो, जब आप वो बन जाएगा आपका वो डव बन जाएगा आटे जैसा जब मिला के, तो उसमें सब छोटा सा हिस्सा लो और उसको ऐसे शेप दो, गोल बना के ऐसे देखो यहाँ से ऐसे गोल गोल है ना, ऐसा उसका आकार दे दो उसको, ओके। आगे क्या देखो, your peanut laddoos are ready. Peanut मतलब बच्चों मूंगफली, लड्डू आपको मालूम है लड्डू जो आप खाते होंगे वो रेडी मतलब तैयार। क्या बोला है कि अब इसके बाद आपके पीनट के मतलब मूंगफली के लड्डू तैयार हैं, अब आप खा सकते हो, ओके। तो बच्चों यहाँ पे हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अभी अगले वीडियो में मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर दूंगा, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले, ओके। अब इसे अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो। अभी मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.